नमस्कार विद्ध्यार्धिमित्रो मनोविग्णान प्रकृरण एक समेदन ध्यान अने प्रत्यक्षिकरण आ प्रक्रण मा आपने आ त्रण बावतोंनो अभियास करवाना छी ये शमेदन ध्यान अने प्रत्यक्षिकरन मनोविग्णान ना अभियास मा मानव वर्तन केंद्र स्थाने छे इतले मानवी ना वर्तन पर असर करता जुदा जुदा परिबलोनों अभियास करवामा आवे छे अने आवा परिबलो मा सरीर तंत्र आपनी आसपास नू वाता वरण जीवी बाबतों नो समावेस्थाई छे मानवी नू सरीर तंत्र एना वर्तन पर असर करतू होई छे अने मानवी ना सरीर ना तंत्र ने एनी आसपास नू वाता वरण असर करे छे आपनी आसपास घणा बदा परिबलों घटको रहेला होई चे औने आवा परिबलो औने घटको नी असर अपना वर्थन उपर एक या बिजिरीत थती होई चे आवा घटको माथी कितलाक घटको पर आपनु ध्यान जतु होई छे, आपना ध्यानना केंद्रमा आउता होई छे, आपन नेनी ज्यानकारी प्राप्त तती होई छे, और कितलाक तरफ आपने ध्यान आपता नथी आ बाबत ए आपना बुदकार ना अनुबवो अने आपना सिक्षण उपर आधारित छे, तो आवी रिते वर्तननी प्रक्रिया पर सम्वेदन ध्यान अने प्रत्यक्षिकरण नी असर थती होई छे मित्रो सम्वेदन शब्द सम्वर्ताज आपना मनमा विचार आवे के सम्वेदन एटले शू, तो सम्वेदननी व्याक्या आपता एम कहवामा आवी छे, के ग्नानेंद्रियो द्वारा थतो उद्धिपक्नो अनुभव, एटले सम्वेदन ग्नानेंद्रियो जे आपनने ग्नान आपे छे ए, और एवी ग्नानेंद्रियो पांच छे, आक, कान, नाक, जीब, और त्वचा आम मानवी ना जीवन मां पांच ग्नानेंद्रियो मनुष्य जीवन नी अंदर महत्वनी गणवा मां आवेली छे मित्रो सम्वेदन सुछे, एनी समझूती आपतो आ एक वीडियो आपने जोईए, जेथी आपनने ख्यालावे के सम्वेदन ए सुछे अज हम बॉड़ी के फाइफ सेंस ओर्गन के बारे में जानेंगे So, are you ready? Yes! Let's get started! ऐसे ओर्गन जो हमें हमारी बाहरी दुनिया से मिलाती है जिसकी वजा से we can learn, understand and enjoy all the things around us is all because of our sense organs Our five sense organs are eyes, यानि आँखे ears, यानि कान, nose, यानि की नाग, tongue, यानि जुबान and skin, यानि की त्वचा अब आप सोच रहे होंगे कि इन्ही five organs को sense organs क्यों कहते हैं? It is because ये organs जुड़े होते हैं हमारी brain से कुछ ऐसे sensory nerves के जरिये जिने हम cranial nerves कहते हैं ये cranial nerves, organs से messages brain को पहुंचाती हैं and in return brain उस चीज के बारे में हमें समझाता और सिखाता है तो मित्रो, अईया आपने ए जोयू के पांच ग्नानेंद्रियों द्वारा आपनने बाहिय जगतना उद्धी पकोनों अनुभव थतो होई छे आ ग्नानेंद्रियों ना माध्यम थी बाहिय जगतना उद्धी पको आपनी अंदर प्रवेशे छे औने ए संदेशों आपना मगज सुदी पहुंच वाड़े छे औने मगज त्यानी सामे प्रतीक्रिया आपवानु कारिय करे छे आपने शम्वेदननी अनुभुती जे छे ए थती होई छे तो आम प्रारंभीक अर्थनी अंदर आपनने एक ख्याल आवे कि सम्वेदन ए अहिया आपने सम्वेदन ए सुचे ए समजवानों प्रहत्ना करो तो एक सब्द एवो आवे छे के जेमा उद्धिपक निवात आवे छे स्वभाविक छे के आपना मनमा एवो प्रश्ना थाई के उद्धिपक ए सुचे तो उद्धिपक ए आपना आजपास्मना जगतमा रहेलू एक एवो घटक छे जे घटक आपने वर्तन करवा माटे प्रेरे छे अने एनी समझूती माटे तमे आ एक वीडियो ने जोवो विध्यार्थी मित्रो आज ये वीडियो छे ए मूर वीडियो अंग्रेजी माँ छे अने तमने समझवा माँ सररता रहे ए माटे हुँ एनू ट्रांसलेचन करू छू अगावना वीडियो माँ आपने उद्धीपक ए सुछे ए समझिया अने हवे उद्धीपक केवी रिते कारिया करे छे आपने तेने समझवाना छिए यह जगतना अनुभवो ग्नानेंद्रियो द्वारा उद्धीपक तरीके सरीरमा प्रवेशे छे अने आ ग्नानेंद्रियो तेने चेता प्रवाहना रूपमा रूपांतरित करीने संदेशा रूपे मगज सुधी पहुच आडे छे मगज सुधी ते पहुच ता मगज परिश्थिती नुँ विश्लेशन करे छे उदाहरन तरीके सुरिय प्रकास नुँ प्रतीबिम लिला छोड पर पडे छे आ लिला रंग माथी उद्भूतु उद्धीपक आपनी आख सुधी पहुचे छे अने आखना कोश सक्रिय थाई छे अने ते चेता कोश मारूपां तरित थाई छे जे चेता प्रवा जन्मावे छे आ चेता प्रवा मगज सुधी पहुचे छे अने आपन नेल लिला रंगनी अनोबुती थाई छे मगज खुबज समेदन सुछे ते बे प्रकारनी प्रवुतियो करतो होई छे समेदनिक प्रक्रिया तंत्र द्वारा अने कारक प्रक्रिया तंत्र द्वारा समेदनिक प्रक्रिया तंत्र द्वारा ते संदेशाओ जिले छे अने सम्वेदन अंग द्वारा मगज सुधी पहुच आडे छे कारक प्रक्रिया तंत्र द्वारा आ संदेशानों अर्थ घटन करे छे अने सबंदित अर्थ घटनने प्रतिक्रिया माटे उद्दिप्त करे छे उदाहरन तरीके आपनने मच्छर करडे छे સામેદણનીક પ્રક્રીયા તંત્ર મગધ્ને જાણ કરેછે, અને કારલગ પ્રક્રયા તંત્ર આપણને આધશ કરેછે अने आपनों हाथ मच्छर पर जाई छे अने आपने तेने मारिये छिए आ रिते आपनों सरीर ए उद्धिपक तरप प्रतिक्रिया करतु जोवा मले छे आपने उद्धिपक अने शम्वे दन आ बे बाबतो विशे समझुती मेडवी हवे आपने उद्धिपक अने शम्वे दन एटले आपनी जे प्रतिक्रिया छे ए बंडेनु एकुदा हरण आ विडियो द्वारा जोई शू आकस्मिक रिते आपने गरम पदार्थने स्पर्शिये छिए आपना हाथने स्वय लागे छे अने डक्टर घुटन पर रबर्नी हतोडी मारे छे आवी परिश्थितिमा आपने तरतज हाथ के पगने खसेडिये छिए गरमी, सोई अने रबर्नी हतोडी उद्धिपक छे आपने तेना तरफ आटोमेटिक प्रतिक्रिया करिये छिए आ आपो आप थती प्रतिक्रियानों संचालन स्वयम संचालित चेतातंत्र अने करोडर जुद्वारा ठाई छे तेमा मगजनी कोई भूमिका होती नथी उद्धिपक आवे छे अने प्रतिक्रिया थाई छे अहीं स्वयम संचालित चेतातंत्र द्वाराज आ प्रक्रियानों नियमन थाई छे प्रतिक्रियानों इन्पूट चेता कोश अने चेता प्रभाहद्वारा करोडर जुद्वा थाई छे प्रतिक्रिया खुब जड़पी होई छे तेना माटे त्रण कोश जवाबदार छे सामेदनिक, सहाचरिय अने कोश आपने उद्धिपक औने प्रतिक्रियानी समझूती मेलविया पची एतलू समझी सक्या छिए के उद्धिपक सूछे औने प्रतिक्रिया सूछे जे सम्वेदन छे ए सम्वेदन ग्नानेंद्रियो द्वारा थतो उद्धिपक न अनुभव छे હવે આ અનુભવ આપણ ને જે ઘટક કરાવે છે જે તતવું કરાવે છે એને સમેદક કેવા માવે છે એટલે જે સમેદન જણમાવે તે સમેદક હવા એ સમેદક છે તો પર્શ સમેદન છે અને લતાજીનો અવાજ એ સમેદક છે તો આપણું સ્રવણ થવુ એ આપણું સમેદં છે એટલે આપણને જે અનુભુતી થાઈ છે એ સમેદં છે અને એ અનુભ માટે આપણને પ્રેરે છે આવી ગ્ણાનેંદ્રીયો એ આપણને જુદા જુદા પ્રકારના વર્તન માટેની પ્રેર આંત્રીક શમેદકો આંત્રીક અવીયવો એ રચના માટે જુદા જુદા શમેદાનો જવાબદાર હોઈ છે જો આપણે શરીર્ણ શમેદકો ની વાદ કરીએ તો દ્રસ્ટી શમેદન માટે શળીકોસ સંકુકોસ કે કોસોની જોતે જીત થાઈ છે ત્યારે આપણને દ્રસ્ટી ની અનુપૂતી થાઈ છે આમ આપણા સમેદકોની ઉતેજના એ આપણામ અનુભૂતી કેવી રીતે થાઈ છે આવા મુદાવની સમ્જૂતી બેળવેલી છે હવે પછી આપણે સમેદં ના 5 હસે તો આવા વીડ્યો મેળોવા માટે તમારે આ યુટ્યોબ ચાનલ એને સબસ્ક્રાઇબ કરવાની છે અને નવા વી